क्या आप जानना चाहते हो कि हमेशा कैसे खुश रह सकते हैं? बहुत सारी मदर जो प्रेग्नेंट या प्लानिंग है, जब उनको मैं समझाती हूँ कि आपको हमेशा खुश रहना चाहिए, it affects your baby developing in the womb, तो वो लोग कहते हैं कि कैसे खुश रहे, किस तरह से जो भी सिचुएशन है, जो भी हमारे हालात है, उस हालात में भी हम हर हालत में खुश कैसे रहे। सो क्या आप भी जानना चाहते हो कि कोई भी हालात हो, कोई भी कंडीशन हो, खुश कैसे रह सकते हैं? Let's discuss it. मैंने YouTube community में पूछा था आप कौन से सब्जेक्ट पे नॉलेज लेना चाहते हैं, और प्रीति रामपरिया ने मुझे पूछा था कि कैसे प्रेगनेंसी में पॉजिटिव रहे। तो प्रीति, ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है, और आप में से भी कोई अगर कोई पर्टिकुलर बारे में नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप कमेंट में लिखिए, मैं डेफिनेटली उस पर भी वीडियो बनाऊंगी। यस, आप सब जानते हो कि प्रेगनेंसी में और प्लानिंग में खुश रहना बहुत ज़रूरी है। हमारे वेदों में कहा है सौमनस्य प्रसन्न चित्त। अगर मदर स्ट्रेस में होती है, दुखी होती है, तो कंसीव होने में भी प्रॉब्लम होते हैं। कंसीव होता है तो बच्चा फिजिकली या मेंटली एबनॉर्मल आ सकता है। डॉक्टर्स टॉट की रिसर्च एंड स्ट्रेस के सारे नेगेटिव इम्पैक्ट के बारे में मैं आगे मेरे वीडियो में आप लोगों के साथ ऑलरेडी बहुत सारा डिस्कस कर चुकी हूँ। इवन नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस भी कम हो जाएंगे if you are not positive, not happy, and lactation failure, breast milk भी कम आने के चांसेस बढ़ जाएंगे अगर आप स्ट्रेस में हैं तो। बट सबसे बड़ा सवाल ये है कि सिचुएशंस को तो हम बदल नहीं सकेंगे। हमारे घर के जो भी संजोग होंगे, फैमिली मेम्बर्स होंगे, मोस्ट ऑफ the time अगर फीमेल से रिलेटेड है तो सास तो वही रहने वाली है और सिस्टर इन लॉ भी वही रहने वाले, हस्बैंड भी वही रहने वाले, आप इन किसी को चेंज नहीं कर सकते। तो फिर आप कैसे खुश रह पाओगे? बहुत सारे प्रॉब्लम्स तो आएंगे प्रेगनेंसी में, और ऊपर से मूड स्विंग्स, हार्मोनल चेंजेस की वजह से बहुत सारे मूड स्विंग्स भी आएंगे, तो फिर खुश कैसे रहोगे? मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ basic, what is the basic science behind remaining happy और कैसे आप खुश रह सकते हो उसके बारे में आज बात कर रही हूँ। देखो, खुश रहना is a state of mind. सबसे पहले ये समझिए, it is not the condition, it is the reaction. कोई भी सिचुएशन को लेके आप जो भी रिएक्शन देते हो उसकी वजह से आपका जो स्टेट ऑफ माइंड बनता है वो है खुश रहना। तो साइंटिफिकली अगर देखें तो मेनली 4 हार्मोन्स अगर हमारे शरीर में ज़्यादा है तो हम खुश रह सकते हैं। ये हार्मोन्स हैं dopamine, serotonin, oxytocin and endorphin. मतलब कि अगर किसी भी तरीके से हमने सीख लिया कि ये चार हार्मोन को हम कैसे ज़्यादा रिलीज़ करा सकते हैं, कैसे हम इसका लेवल हमारे शरीर में, हमारे ब्लड में बढ़ा सकते हैं, तो हम हमेशा खुश रह सकते हैं। यस, तो उसी के लिए इसको मैं कई बार Dose भी बोलती हूँ। हम डॉक्टर्स हैं तो मेडिसिन के Dose हम देते हैं, तो ये happiness का Dose है। यस, तो ये happiness Dose क्या है इसको समझते हैं। डोपामिन। डोपामिन जब भी आप कोई अपनी पसंद वाला म्यूज़िक सुनते हो जो कि आपको बहुत पसंद है, तब रिलीज़ होता है। जब भी आप कोई छोटे छोटे चीज़ों को अचीव करते हो, कुछ विन करते हो, कहीं पे सक्सेसफुल होते हो, तब भी रिलीज़ होता है। जब भी आप किसी की सच्चे मन से तारीफ़ करते हो, अप्रिशिएट करते हो, तब भी डोपामिन रिलीज़ होता है। Then comes oxytocin. Yes, so oxytocin, whenever you feel you are loved या you are in love, मतलब कि कोई आपको प्यार करता है या तो आप किसी को बहुत प्यार कर रहे हो, जब भी ये फीलिंग्स आती है तब हमारे अंदर बहुत ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होता है। सो कॉन्स्टेंटली ऐसे एनवायरनमेंट में रहना जहाँ पे you feel you are loved, या तो किसी को बहुत दिल से प्यार करना, तो उससे ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होता है। So expression of love in different way. Even I will say कि ऑल हस्बैंड को भी ये करना चाहिए कि उसको वाइफ को फील कराना चाहिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कि they are loved. और साथ में आप प्रेग्नेंट हो तो बहुत बड़ी बात यह है कि आप अपने बच्चे के लिए जो प्यार, जो लव को फील कर रहे हो, express it in any form. या तो आप उसके लिए कोई ड्राइंग बनाओ, वो बच्चे से बात करो, वो बच्चे के लिए मतलब जो गर्भ संवाद में कहती हूँ वो करो, या वो बच्चे के लिए पोएट्री लिखो, उसके लिए कुछ खिलौने बनाओ। Whatever you will do, जो आपके बच्चे के लिए आपका जो प्यार है उसको एक्सप्रेस करेगा तो आपका ऑक्सीटोसिन लेवल हाई होगा। So second is oxytocin. Third is serotonin. जब भी हम किसी को सच्चे दिल से कोई हेल्प करते हैं विदाउट एनी सेल्फिश मोटिव, उसके अच्छे के लिए, तो हमारे अंदर बहुत सारा सीरोटोनिन रिलीज होता है। जैसे हम कभी कोई पूजा करते हैं या भगवान का नाम लेते हैं, मंत्र चैंटिंग करते हैं, और जिस तरह से सीरोटोनिन रिलीज होता है, इसी तरीके से किसी के लिए कुछ भी अच्छा बिना कोई पर्पस के करने से भी सीरोटोनिन रिलीज होता है। तो do something like that. Like आप कोई भी एक छोटी सी एवरी डे पॉजिटिव एक्टिविटी करो जो दूसरे के लिए हेल्पफुल हो। कोई बड़ी बड़ी एक्टिविटी की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे कि कोई आपके घर पे सब्जी वाला सब्जी बेचने आता है, उसको एक बटर मिल्क दे दो, या तो कोई छोटे बच्चे को कोई खिलौना ला के दे दो। कोई भी छोटा सा काम, आप कुत्ते को रोटी दे दो, चींटियों के लिए आटा डाल दो, मंदिर के बाहर लोग बैठे उनको बिस्किट खिला दो। कुछ भी छोटी सी पॉजिटिव सेल्फलेस एक्टिविटी, इवन पौधों को पानी देना, this all will release your serotonin. And last is E, endorphin. Endorphin जब भी हम एक्सरसाइज एनी फॉर्म में करते हैं तो बहुत सारा एंडोर्फिन रिलीज होता है। So every day during pregnancy आप योगा करें या एक्सरसाइज करें, वॉक करें, प्राणायाम करें, तो ये सारी एक्टिविटी जो है वो आपके एंडोर्फिन लेवल को हाई रखेगी। हम सब ने ये नोटिस किया है कि कभी भी जैसे जब हम एक्सरसाइज करने जाते हैं, शुरू में हमें मज़ा नहीं आता है, we are avoiding exercise, but जैसे हम करने लगते हैं, चलने लगते हैं, एक्सरसाइज करने लगते हैं, तो हमें मज़ा आने लगता है, we are feeling good. So every day 45 minute का कोई भी physical workout, yes of course according to your medical condition आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही करना है, बट योग या तो प्राणायाम या तो वॉकिंग या किसी भी तरह की एंटीनेटल एक्सरसाइज, प्रेगनेंसी एक्सरसाइज आपको ड्यूरिंग प्रेगनेंसी करनी चाहिए एंडोर्फिन को रिलीज़ करने के लिए। सो ये है हैप्पीनेस का dose, dopamine, oxytocin, serotonin and endorphin. ये सारी एक्टिविटीज़ अगर आप करोगे, happiness Dose आपको मिलता रहेगा और किसी भी कंडीशन में चाहे कुछ भी हो जाए आप हमेशा खुश फील करोगे। क्योंकि हम सब ने नोटिस किया है कि जब हम खुश होते हैं तो छोटे मोटे इश्यूज़ भी हमें बॉदर नहीं करते हैं, इवन बड़े बड़े इश्यूज़ भी बॉदर नहीं करते। और जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो छोटे से छोटे इश्यूज़ भी हमें बहुत ज़्यादा परेशान कर देते हैं। सो happiness का Dose एवरी डे लेना चाहिए। इसके बारे में बहुत सारी एक्टिविटीज़ प्रैक्टिकली सीखने के लिए आप लोग हमारे ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो और हमारे साथ जुड़े रह सकते हो। ऑब्वियसली ऐसी बहुत सारी जानकारी के लिए आप ये सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, लाइक डेफिनेटली कीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि दूसरे प्रेग्नेंट एंड प्लानिंग कपल तक ये बातें पहुंचानी है तो डेफिनेटली इसको शेयर भी कीजिए। एंड happiness का Dose लेते रहिए और खुश रहिए, सौमनस्य प्रसन्नचित रहिए एंड बी प्राउड पेरेंट।